खबर आजमगढ़ जनपद से आ रही, जहां ब्राह्मण समाज कल्याण परिषद के महामंत्री ब्रजेश नंदन पांडे के एलवल स्थित आवास पर गुरुवार को सामाजिक दूरी का पालन करते हुए लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक एवं चंद्रशेखर आजाद की जयंती पर उनके व्यक्तित्व एवं कृतित्व पर चर्चा की गई। इस अवसर पर ब्राह्मण समाज कल्याण परिषद के महामंत्री ब्रजेश नंदन पांडे ने कहा कि तिलक जी बहुआयामी प्रतिभा के धनी थे। उन्होंने एक आदर्श शिक्षक, सफल पत्रकार, दूरदर्शी राजनेता तथा महान समाज सुधारक के रूप में इस देश की महान सेवा की। तिलक कांग्रेस के गर्म दल के नेताओं में उनका प्रमुख स्थान था। इसी दौरान महामंत्री ब्रजेश नंदन पांडे ने कहा कि अमर शहीद एवं महान क्रांतिकारी पंडित चंद्रशेखर आजाद का जन्म तेईस जुलाई उन्नीस सौ साठ में मध्य प्रदेश के झाबुआ जनपद के भावरा गांव में हुआ था। इनके पिता का नाम सीताराम तिवारी एवं माता का नाम जगरानी देवी का काकोरी ट्रेन लूट कांड एवं सैंडर्स की hatya में प्रमुख भूमिका का निर्वहन निर्वाह करना कारण चंद्रशेखर आजाद का नाम भारतीय स्वतंत्रता के इतिहास में महत्वपूर्ण स्थान रहता है। कार्यक्रम की अध्यक्षता विष्णुदेव उपाध्याय ने किया। इस दौरान महामंत्री ब्रजेश नंदन पांडे, सतीश मिश्रा, मनोज कुमार त्रिपाठी, संजय पांडे, आनंद उपाध्याय, गिरिजा सुमन पांडे, रामाश्रय उपाध्याय, कैलाशनाथ चतुर्वेदी, राधेश्याम मिश्रा, डॉक्टर दुर्गा प्रसाद द्विवेदी, ललन तिवारी, अनिल चतुर्वेदी आदि ने अपने अपने घरों में तिलक एवं आजाद की जयंती मनाई।
पंडित बाल गंगाधर कांग्रेस पार्टी के बड़े नेता थे। कांग्रेस पार्टी में दो गरम, एक गरम दल एक नरम दल हुआ करता था। गरम दल के नेता गोखले जी, लोकमान्य तिलक जी, लाला लाजपत राय जी और बिपिन चंद्र पाल थे। लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक ने सर्वप्रथम यह नारा दिया कि आज़ादी हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है और हम इसे लेकर रहे, लेकर रहेंगे। इसी क्रम में सर्वप्रथम उन्होंने महाराष्ट्र में गणेश उत्सव मनाने का संकल्प लिया, जिसके माध्यम से पूरे देश और महाराष्ट्र के लोगों को संगठित करने का कार्य किया। वह एक कुशल अधिवक्ता थे, प्रखर वक्ता थे, अच्छे पत्रकार थे और बहुत बड़े विद्वान थे। गीता में जब मांडले जेल में वो बंद थे तो जेल के अंदर ही श्रीमद् भगवत गीता का पूरा भाष्य उन्होंने गीता रहस्य कर भाष्य लिखा। देश की आज़ादी में उनका बहुत बड़ा योगदान था। दूसरे हमारे जो स्वतंत्रता संग्राम सेनानी अमर शहीद पंडित चंद्रशेखर आज़ाद थे, मात्र चौदह वर्ष की आयु में उन्नीस सौ इक्कीस में जब गांधी जी का सहयोग आंदोलन प्रारंभ हुआ, बनारस में वह विद्यापीठ में पढ़ने के लिए आए थे। लेकिन उस आंदोलन में उन्होंने भाग लिया और गिरफ्तार हुए। जब उनको पकड़ के ले गए, अंग्रेज कलेक्टर ने पूछा कि तुम्हारा नाम क्या है, तो उन्होंने कहा आज़ाद। कहा तुम्हारा घर कहाँ है? कहा हमारा घर भारतवर्ष है। जिस पर पंद्रह कोणों की सजा उनको दी गई और हर कोणों पर वह वंदे मातरम, भारत माता की जय बोलते रहे। दूसरे दिन छूट कर गए तो ज्ञानवापी मोहल्ले में उनका पूरे जनपद के लोगों ने सार्वजनिक अभिनंदन किया और वहीं से उनका नाम आज़ाद पड़ा। देश की आज़ादी के लिए काकोरी कांड, सांडर्स हत्याकांड जैसे बहुत से अंग्रेजों को मारने का काम उन्होंने किया और वह एक कुशल संगठक थे। उन्होंने एक सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी का गठन किया था, जिसके उनके नेतृत्व में भगत सिंह, लाला भगत सिंह, राजगुरु, सुखदेव, बिपिन चई आदि प्रसिद्ध स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थे, जिन्होंने देश की आज़ादी के लिए संघर्ष करते हुए अपने प्राणों की बलि दी। ब्राह्मण समाज कल्याण परिषद हर वर्ष अपने महापुरुषों की जयंती मनाता है और इस जयंती के माध्यम से हम अपने समाज को यह संदेश देने देना का प्रयास करते हैं कि हमारे महापुरुषों ने देश की आज़ादी के लिए अपना बलिदान किया, सर्वोच्च न्यौछावर किया। हम लोग भी अपने महापुरुषों के चरणों पर, पद चिन्हों पर चलते हुए देश और समाज के लिए अपने को न्यौछावर करें। जय हिंद, जय भारत।
अगर खबर अच्छी लगी हो तो खबर को लाइक करें तथा चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर दबाएं और शेयर करना न भूलें।